तो ट्रांजिशन वीडियो बताए मुझे काफ़ी टाइम हो चुका है तो मैंने सोचा क्यों ना आपको एक न्यू ट्रांजिशन वीडियो बताई जाए। और ये वाला जो ट्रांजिशन आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा और इस वाले ट्रांजिशन को आप काफ़ी जगह यूज कर सकते हो, जैसे आप वेडिंग में, पार्टी में या फिर आप शॉर्ट व्लॉगिंग वाली वीडियो बनाते हो तो उसमें यूज कर सकते हो। और यदि आप instagram रील्स पे ट्रांजिशन वीडियो बनाते हो तो आप इसको यूज करना, आपको काफ़ी अच्छे लाइक्स और फॉलोअर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले तो आप स्क्रीन पे देखो ये वीडियो। अब इस वीडियो के अंदर मतलब जो बंदा है वो सॉन्ग के अकॉर्डिंग एक्टिंग करता है, उसके बाद में जैसे वो जंप करता है तो जंप करने के बाद कपड़े जो है वो फ्लाई होके आते हैं और एकदम से उसके चिपक जाते हैं और जो कपड़े हैं वो चेंज हो जाते हैं। कुछ इस तरीके का ट्रांजिशन है, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब आप देख सकते हो यूनिक भी लग रहा है और अलग है। तो कैसे आप ये वाले ट्रांजिशन को बना सकते हो, आज मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो का लास्ट तक देखना, स्किप बिल्कुल ही मत करना। तो चलो चलते हैं यहाँ पर अपन मोबाइल की स्क्रीन पे और सिखाता हूँ यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस।
तो यहाँ पे मैं आ गया हूँ मोबाइल की स्क्रीन पे। अब यहाँ पे हमारा जो सबसे पहला काम होगा वो होगा वीडियो रिकॉर्डिंग का। तो वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए आपको एक बात को ध्यान देना होगा, यहाँ पे जब भी आप वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो आप अपने कैमरे को एकदम स्टेबल रखना, उसको बिल्कुल भी मत हिलाना। एक बार आप सेट कर देना और लास्ट तक जब तक आपकी वीडियो कंप्लीट नहीं होती तब तक उसको बिल्कुल भी मत हिलाना, वरना आपके मिस्टेक हो सकती है और आपकी वीडियो बिगड़ सकती है। तो ये बात का आप ध्यान देना। उसके बाद आप क्या करना है, कैमरे को जैसे सेट कर लिया, अब आपको यहाँ पे वीडियो को रिकॉर्ड करना है। रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले आप बैकग्राउंड में sound को चला देना और आप नॉर्मली अपने कपड़े जो है वो पहन लेना। उसके बाद आप नॉर्मली, अ, sound के अकॉर्डिंग एक्टिंग कर लेना और पहला आप जंप, मतलब जब फर्स्ट जंप होता है ना, वहाँ पे आप ऐसे एक्टिंग कर लेना। आप स्क्रीन पे देख सकते हो मैंने कुछ इस तरीके से एक्टिंग की थी sound के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट वाली स्टेप कंप्लीट होगी। अब सेकंड स्टेप में आपको करना है, आपको नेक्स्ट स्टेप में आपको कौन से मतलब आपको शर्ट को चेंज करना है या फिर जीन्स को चेंज करना है, ठीक है। यदि आपको जीन्स को चेंज करना है तो आप क्या करना है, जीन्स को बदल लेना, मतलब जीन्स पहन लेना और उसके बाद आप क्या करना है, ऐसे जंप कर लेना, ठीक है। जीन्स पहन के आप जंप कर लेना कैमरे के सामने और कैमरा बिल्कुल भी मत हिलाना, कैमरे को एक बार ही स्टेबल उसको रहने देना। मैं बार बार इसलिए जोर दे रहा हूँ कैमरे को स्टेबल रखने की, ताकि आपकी वीडियो बिगड़े नहीं, एकदम सही बने, ओके। उसके बाद आपको करना है, आपको शर्ट को चेंज करना है, तो आप क्या करना है, आप शर्ट को पहन लेना और उसके बाद आप कैमरे के सामने आना, वीडियो को स्टार्ट करना और जंप कर लेना, ठीक है। ये होगी थर्ड स्टेप। अब आपको करना है, आपको शूज़ चेंज करना है, तो आप क्या करना है, यहाँ पे, अ, शूज़ आप पहन लेना और उसके बाद आप क्या करना, जंप कर लेना कुछ इस तरीके से, ओके। उसके बाद आपको चेंज करना है, अ, सन ग्लासेस पहनना है, तो आप सन, सन ग्लासेस पहन लेना और उसके बाद आप ऐसे जंप कर लेना। बस आपको जंप करने का ही काम है, अ, और कोई ज़्यादा वाला काम नहीं है, बस एडिटिंग में थोड़ा आपको ध्यान देना पड़ेगा। नेक्स्ट वाली स्टेप में आपको करना है, आपको अपनी गैलरी में आना है। गैलरी में आने के बाद आपको आपने जो भी टेक लिए होंगे, अपने शूट किए होंगे, उन टेक्स में से आपको करना है, आपको फर्स्ट वाले टेक, अ, फर्स्ट वाले शूट पर आपको क्लिक करना है। तो फर्स्ट वाला शूट ये था, ये वाला है, ये वाला है, ठीक है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं जैसे ही जंप करता हूँ तो फर्स्ट वाली जो फर्स्ट वाली जो क्लिप होगी उसमें तो आपको स्क्रीनशॉट नहीं लेना है, पर जो सेकंड वाली जो होगी जिसमें आपने नेक्स्ट में आपको क्या दिखाना है, जैसे मेरे को जीन्स चेंज करना था तो मैं जीन्स वाला जो वीडियो है उसको मैं ले लूँगा। और लेने के बाद जैसे मैं जंप करता हूँ, देखो यहाँ पे मैं जैसे ही जंप कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे को स्क्रीनशॉट लेना है, जंप करते हुए बीच में मेरे को रुक जाना है, तो यहाँ पे मैं यहाँ पे, ठीक है, तो ये जंप कर रहा हूँ मैं, तो मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, थोड़ा क्लियर हो जान दो ये, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट इसको ऐसे कैप्चर कर लूँगा, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट वाली वीडियो को चलाना है जिसमें आपने शर्ट को चेंज किया था, ठीक है। तो यहाँ पे शर्ट वाली जो क्लिप है वो ये रही। अब यहाँ पे मैं जैसे जंप करता हूँ तो मेरे को स्क्रीनशॉट ले लेना है, तो यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ जैसे ये, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। इसी तरीके से आपको बाकी के भी स्क्रीनशॉट ले लेने हैं जो भी आपने जंप किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो स्क्रीनशॉट है वो ले लिया है सनग्लासेस और शूज़ वाला, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है Eraser app. तो Eraser app आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, तो आप इंस्टॉल कर लेना या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा Eraser app का। उसके बाद आप Eraser app को ओपन कर लेना इंस्टॉल करने के बाद, और यहाँ पे आप लोड ए फ़ोटो पे क्लिक करके आप अपने फ़ोटो को ऐड कर लेना। तो यहाँ पे आप फ़ोटो को वही ऐड करना जो आपने स्क्रीनशॉट लिए थे। तो मैं स्क्रीनशॉट वाले फ़ोटो यहाँ पे मैंने ऐड कर लिए। ऐड करने के बाद यहाँ पे जो फर्स्ट वाला जो स्क्रीनशॉट था लिया था हमने, उस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम रेशियो सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैं नाइन इसकी सिक्सटीन रेशियो सिलेक्ट करके यहाँ पे डन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं ऑटो पे क्लिक करूँगा और जो बैकग्राउंड है उसको मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक रिमूव कर दूँगा एक क्लिक में। तो यहाँ पे रिमूव हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे हमको इसका जो पार्ट है उसमें हमको बस जीन्स वाला पार्ट को रखना है, क्योंकि हमको जीन्स को ही दिखाना है। फर्स्ट में हमको जीन्स को चेंज करना था, ठीक है। यदि आप शर्ट को चेंज करते हो इस फर्स्ट वाले क्लिप में तो आप फर्स्ट जो आपका शर्ट है उसको इरेज मत करना और जो बाकी का पार्ट है वो इरेज करना। तो यहाँ पे मैं चलो जीन्स वाला जो पार्ट है उसको मैं यहाँ पे रखता हूँ और जो बाकी का पार्ट है उसको मैं रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं मैनुअल पे क्लिक करके यहाँ पे मैं ऐसे कुछ इरेज कर लूँगा, तो आप भी ऐसे इरेज कर लेना। तो मैं थोड़ा जल्दी कर लेता हूँ ये। यदि आपकी गलती हो जाती है तो आप रिपेयर पे क्लिक करके यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसको रिपेयर कर लेना, ठीक है। तो ये रिपेयर हो जाएगा। उसके बाद आप मैनुअल पे क्लिक करना और तो यहाँ पे मैंने जीन्स वाला पार्ट को रख लिया है और जो बाकी का जो पार्ट था वो मैंने रिमूव कर दिया। उसके बाद डन पे क्लिक करके यहाँ पे मैं सेव कर दूँगा। उसके बाद इसी तरीके से आपको बाकी के जो स्क्रीनशॉट है उसका आपको रिमूव करना है। जैसे आपको बस शर्ट को रखना है, बाकी का पार्ट को रिमूव, उसके बाद शूज़ और सनग्लासेस। ओके, तो आप स्क्रीन पर देख ही सकते हो ये मैंने पीएनजी में कन्वर्ट कर लिया है। अब यहाँ पे हम चलते हैं VN app के अंदर एडिटिंग के लिए। VN app को ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी फर्स्ट वाली वीडियो को इंपोर्ट करना है जो आपने स्टार्टिंग में फर्स्ट में रिकॉर्ड की थी। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करके उसको ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये फर्स्ट वाली वीडियो है मेरी जो मैंने स्टार्टिंग में बनाई थी, फर्स्ट वाली क्लिप। ओके, जहाँ पे मैं जंप कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने फर्स्ट वाली क्लिप में ऐसे जंप किया था। अब यहाँ पे मैं लास्ट में जो वाटरमार्क आएगा इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं जैसे ही मैं जंप करता हूँ, देखो यहाँ पे मैं जैसे जंप कर रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, स्प्लिट कर दूँगा, ठीक है, और ये जो फालतू पार्ट है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो देखो ये जंप यहाँ पे एंड हो चुकी है ये वीडियो, ठीक है। अब आपको करना है, आपने जो स्क्रीनशॉट लिए थे उनको यहाँ पे आपको ऐड करना है। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट वाली क्लिप आएगी उसमें क्या होगा, जीन्स चेंज होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक करेंगे और जो स्क्रीनशॉट है यहाँ पे हम फोटो पे जाते हैं और यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ओके। तो यहाँ पे आप देखो ये तो स्क्रीनशॉट यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से आ रहा है। तो इसको हम सेट करते हैं नाइन इसके सिक्सटीन रेशियो में। तो सबसे पहले तो हम ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम रेशियो पहले सिलेक्ट कर लेंगे नाइन इसक्यू सिक्सटीन। उसके बाद हम यहाँ पे इस वाले फ़ोटो पे ये जो स्क्रीनशॉट था इस पर हम क्लिक करेंगे और इधर की तरफ स्क्रॉल करना और स्क्रॉल करने के बाद क्रॉप वाला ऑप्शन दिखेगा, क्रॉप पे क्लिक करके यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेना ये नाइन इसक्यू सिक्सटीन और ओके कर देना। इसी तरीके से आपको बाकी वाले स्क्रीनशॉट पे भी जाना है और क्रॉप पे जाके इसको नाइन इसक्यू सिक्सटीन और इसको भी नाइन इसक्यू सिक्सटीन। तो ये तीनों सेट हो चुके हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सॉन्ग को ऐड करेंगे। सॉन्ग को ऐड करने के लिए सिंपली यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक करेंगे और हम वीडियो को ले लेंगे। तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पे हम ये वाला सॉन्ग है वो, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम एक्सट्रैक्ट ऑडियो करेंगे। तो हम यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑडियो का ऑप्शन दिखेगा, तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर देना और जो वीडियो है उसको आप डिलीट कर देना। अब यहाँ पे ये जो सॉन्ग है इस पर हमको बीट मार्क देना है। तो हम वीडियो ये जो सॉन्ग है इस पर हम क्लिक करेंगे और बीट पे क्लिक करेंगे, बीट से लिखा रहा है इस पर आप क्लिक करना और यहाँ पे आप ऐसे स्क्रॉल करना आगे की तरफ और यहाँ पे आप सॉन्ग को सुन लेना एक बार। तो मैं सॉन्ग सुन लेता हूँ एक,
ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको चलाना और बीट आपको कहाँ पे देना है,
ये देखो यहाँ से आपको बीट देना है, तो आप बीट स्टार्टिंग में एक बीट यहाँ दे देना यहाँ पे, उसके बाद नेक्स्ट वाली बीट यहाँ पे और नेक्स्ट यहाँ पे और थर्ड वाली यहाँ पे, ठीक है, फोर्थ सॉरी। तो यहाँ पे आपने चार बीट आपको दे देना है। तो यहाँ पे मैंने चार बीट दे दिए और मैं राइट पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप सॉन्ग के अकॉर्डिंग इसको पहले सेट कर लेना स्टार्टिंग में। तो यहाँ पे मैं इसको आगे से ट्रिम कर लेता हूँ।
Glock talk.
तो ये जो लास्ट वाली जो क्लिप है ना वो इसके स्टा ये जो फर्स्ट बीट है यहाँ पे आनी चाहिए। तो हम आगे से और ट्रिम करेंगे इसको। अब देखते हैं, देखा थोड़ा सा और हम ट्रिम कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम सुनते हैं इसको।
Glock talk big. Bitch, I'm stylish. Glock
अब यहाँ पे सही है, ये बीट के अकॉर्डिंग पूरा सही है। अब यहाँ पे आपको करना है, आपको ऐसे जूम कर लेना है, जितना हो सके उतना जूम कर लेना। अब यहाँ पे हमारी जो फर्स्ट वाली जो बीट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमने इसको ट्रिम कर दिया और जो सेकंड वाला जो स्क्रीनशॉट है उसको आपको नेक्स्ट वाली बीट तक ट्रिम कर लेना है, मतलब स्प्लिट कर लेना है। थोड़ा सा आगे ले लेना, थोड़ा सा आगे लेके स्प्लिट कर देना, ठीक है, थोड़ा सा आगे इतना आप स्प्लिट कर देना और जो फालतू पार्ट है डिलीट कर देना, ठीक है। और इसको भी हम नेक्स्ट वाली ने बीट तक सेट कर लेते हैं। तो इसी तरीके से आपको सेट कर लेना है।
talk big t
नेक्स्ट बीट तक यहाँ तक आ रहा है, उसके बाद ये वाला नेक्स्ट बीट तक थोड़ा सा आगे, ठीक है। इसी तरीके से आपको बीट के अकॉर्डिंग इसको सेट कर लेना है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्टिंग वाले बीट पे आना है। स्टार्टिंग वाले बीट के पॉइंट पे आने के बाद थोड़ा सा पीछे जाना है इतना यहाँ पे, और आपको इस पे क्लिक करना है स्टॉक पे, और आपको स्टॉक पे जाके आपको करना है, आपको आपने जो इरेज किए थे ना, तो आपने इरेज किया था जीन्स को, शर्ट को, तो आप जो नेक्स्ट वाली स्टेप में क्या चेंज हो रहा है, आपका जीन्स चेंज हो रहा है तो आप जीन्स पे क्लिक करना, शर्ट चेंज हो रहा है तो शर्ट पे क्लिक करना। तो यहाँ पे मेरा जीन्स चेंज हो रहा है, ये आप देख सकते हो जीन्स है, तो ये चेंज हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये फर्स्ट बीट तक इसको हम क्या करेंगे, स्प्लिट कर देंगे पीएनजी को। तो हम स्प्लिट कर देंगे और जो फालतू पार्ट है इसको हम डिलीट कर देंगे। देखो यहाँ पे फर्स्ट बीट तक ये आ रहा है, ठीक है। उसके बाद इसको आपको की फ्रेम में देना है, तो ये जो पीएनजी है इसको आप पहले साइड में लगा देना यहाँ पे, और लगाने के बाद यहाँ पे आप एक की फ्रेम देना। तो आप जैसे ही पीएनजी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको की फ्रेम का ऑप्शन दिखेगा, तो आप की फ्रेम पे क्लिक करना फर्स्ट, तो आपकी एक की फ्रेम लग जाएगी। उसके बाद आप लास्ट में लास्ट में आ जाना इस की के, मतलब इस पीएनजी के, और यहाँ पे इसको आप ऐसे आगे यहाँ पे ऐसे लगा देना, ठीक है। तो आपकी सेकंड वाली की फ्रेम भी लग जाएगी। तो ये कुछ इस तरीके से एनिमेशन में आ जाएगा, ठीक है। उसी उसी तरीके से आपको करना है, आपको ये वाली जो सेकंड बीट है इसके थोड़ा सा पीछे जाना है और यहाँ पे आपको करना है, आपको स्टॉक पे जाके इमेज पे जाना है और यहाँ पे आपको अब शर्ट को ले लेना है। शर्ट को लेने के बाद इसको आप ऐसे साइड में लगा देना इधर और इसकी नेक्स्ट बीट यहाँ पे ख़त्म होती है तो यहाँ पे आप स्प्लिट कर देना और जो फालतू है उसको आप डिलीट कर देना। तो ये नेक्स्ट बीट तक ये भी सेट हो जाएगा। उसके बाद आपको इस पर भी की फ्रेम देना है तो आपको करना है, आपको स्टार्टिंग वाले पॉइंट पर आना है, एक की फ्रेम देना है। एक की फ्रेम तब देना जब आप इसको साइड में लगा लो। तो इसको मैं साइड में लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं की फ्रेम पे क्लिक कर देता हूँ। तो एक की फ्रेम लग गया है। उसके बाद मैं एंड एंड वाले पॉइंट पे आऊँगा और मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इसको मैं ऐसे शर्ट पहना दूँगा यहाँ पे, जैसे बॉडी पे ये कुछ इस तरीके से। तो ये सेट हो चुका है। अब ये भी कुछ एनिमेशन में आएगा ऐसे। इसी तरीके से आपको बाकी नेक्स्ट वाली बीट पे जाना है और वापस आपको वही काम करना है, थोड़ा सा पीछे जाना है, स्टॉक पे जाना है और यहाँ पे आपको अब शूज़ को ले लेना है क्योंकि शूज़ चेंज हो रहे हैं। तो मैं शूज़ ले लेता हूँ ये और इसको मैं यहाँ पे इसको इतना स्प्लिट कर देता हूँ और जो फालतू पार्ट है डिलीट कर देता हूँ। अब की फ्रेम कैसे देना है तो वही काम है, इसको आपको पहले छुपा देना है, ये ऐसे छुपा दिया, एक की फ्रेम देना है, इस पर क्लिक करके थोड़ा सा आगे जाना है और वो जो आपका शूज़ पीएनजी है उसको आपको ऐसे पहना देना है, इसको ऐसे, ठीक है। तो ये भी एनिमेशन में ऐसे आएगा। और लास्ट वाला है सन ग्लासेस वाला, तो आप थोड़ा सा पीछे जाना और वही स्टॉक पे जाके सन ग्लासेस वाला पीएनजी को ले लेना और इसको भी आप क्या करना है, यहाँ पे इसको ऐसे स्प्लिट कर देना इतना लास्ट वाली बीट तक और वही स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे आना, इसको छुपा देना और एक की फ्रेम देना और लास्ट में जाके इसको आप चश्मा ऐसे पहना देना यूँ, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो ये।
Stylish, Glock talk, big t-shirt, Billy.
Okay, तो यहाँ पे पूरा सेट हो चुका है, आपको मैंने प्रोसेस बता दिया। अब यहाँ पे आपको वो वाली क्लिप को ऐड करना है जिसमें आपने स्क्रीनशॉट लिया था वो वीडियो का लास्ट में। आप देख सकते हो ये वाला स्क्रीनशॉट लिया था मैंने, स्टार्टिंग में बोला था आपसे कि ये हमारे काम आएगी अब वीडियो वाली। तो इसको आप क्या करना है, पहले तो इसकी जो ड्यूरेशन है इसको आप एकदम कम कर देना, जितना कम कर सको। उसके बाद यहाँ पे आपको करना है, आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और वो वाली वीडियो को लेना है जो क्लिप जो क्लिप आप लास्ट में लगा रहे लगाना चाहते हो, मतलब जो क्लिप जो क्लिप आपने स्क्रीनशॉट लिया था लास्ट में उस वाली क्लिप को आपको लगाना है। तो मैं वो वाली वीडियो को ले लेता हूँ, तो वो वीडियो ये वाली है, इसको मैं एरो पे क्लिक करके इंपोर्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आप देखो ये जो लास्ट वाली क्लिप थी ये ये है वो। अब यहाँ पे आप देखो ये वाला जो स्क्रीनशॉट था ना लास्ट वाला, इसमें आप जंप कर रहे हो तो आपका पोजीशन आपकी ऐसी है। तो आप ये वाली क्लिप के अंदर देखना वो वाली पोजीशन कहाँ पर है। तो जैसे मैं जंप कर रहा हूँ तो मेरे को यहाँ पे ये वाली पोजीशन ये है, ठीक है। तो मैं स्प्लिट कर दूँगा और जो इधर वाला पार्ट है इसको मैं डिलीट कर दूँगा। अब देखो यहाँ पे ये जो स्क्रीनशॉट है ये दोनों एक मैच कर रहा है दोनों एक दूसरे से, ठीक है। तो आपके मैच होना चाहिए तभी आपकी वीडियो एकदम सही बनेगी और परफेक्ट बनेगी। और जो सॉन्ग है इसको हम पहले फुल कर लेते हैं, तो इसको मैं फुल कर लेता हूँ। ये हो गया फुल। अब यहाँ पे आप देखो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आएगा ये।
I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy.
यहाँ पे अगर आप इसको स्लो मोशन में देना चाहते हो तो आप स्लो मोशन कर सकते हो, स्पीड पे जाके इसको आप।
Billy.
और उसके बाद यहाँ पे जैसे देखो मैं जंप करके नीचे आ रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे को एक शेक इफेक्ट देना है जिससे वीडियो काफ़ी अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे मैं इस वाले पॉइंट पे आके एफेक्ट्स पे जाऊँगा और ये वाला जो शेक इफेक्ट है ये मैं अप्लाई करूँगा और इसको मैं यहाँ पे लगाऊँगा।
Billy.
तो मेरे को इसको लगाना है यहाँ पे, थोड़ा सा पीछे यहाँ पे।
Billy. Billy.
अब सही है, इसके ड्यूरेशन में बढ़ा देता हूँ। तो ये, ये हमारी जो वीडियो है पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे आपका कोई भी काम नहीं है, आपने सारे जो काम है वो कंप्लीट कर लिए होंगे, ठीक है। अ, उसके बाद यहाँ पे इसको मैं लास्ट में आपको प्ले करके बता देता हूँ कि वीडियो कैसी बनी है। तो हम इसको चलाते हैं।
Glock talk, big T. Iris, but I want that.
ओके, तो वीडियो पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे हमारे कहीं भी एक भी मिस्टेक नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप क्या करना, आप ऊपर क्लिक करना और इस वीडियो को कर देना आप एक्सपोर्ट फुल रेशियो में 1080। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो मिलते हैं अपन अब नेक्स्ट वीडियो में।